आप देख रहे हैं उल्हासनगर DARPAN NEWS, एक ईमानदार चैनल, आपके शहर का आपका अपना चैनल, उल्हासनगर DARPAN NEWS। उल्हासनगर DARPAN NEWS लाखों लोगों की पसंद हो चुका है। डिस्ट्रिक्ट मुंबई, देश विदेश से काफी एसएमएस आ रहे हैं।
NARENDRA RAJANI जी, पहले तो उल्हासनगर DARPAN NEWS की तरफ से आपको ढेरों बधाइयाँ आज आपके जन्मदिन की। भगवान आपकी आयु को और बड़ा करे, हेल्थ वेल्थ हैप्पीनेस हमेशा आपकी रहे। हम आपको देखते आए हैं एज ए स्ट्रॉन्ग पॉलिटिशियन और निडर, किसी से भी डरने वाले नहीं। कुछ समय तक आप कहाँ मतलब, अ, गायब रहे या अपनी गतिविधियाँ कम कर दी। बहुत ही आपको लोग प्यार करते हैं, आपके वार्डवासी पूरे उल्हासनगर नहीं पूरे शहर में काफ़ी आपके फैंस है, ऐसा बोल सकता हूँ। तो वो फैंस आपको बहुत मिस कर रहे हैं सर, उसके बारे में कुछ बताएँगे?
सबसे पहले तो उल्हास DARPAN NEWS का मैं खूब आभार प्रकट करता हूँ और आपका भी आभार प्रकट करता हूँ। विशेषता कैलाश मटाई, आप मेरे बहुत करीब रहे हो, काफ़ी लंबे समय से हमने साथ में काम किया है। बहुत पहले हमारी जो उल्हासनगर न्यूज़ चलती थी उसमें भी आप हमारे साथ में और चाचा जी भी हमारे साथ में हुआ करते थे। तो जब आप लंबे समय के कार्यकाल की बात कर रहे हो तो मैं उस नॉस्टैल्जिक मेमोरीज में चला जा रहा हूँ कि वो उस प्रकार से। और जहाँ तक आपके मूल प्रश्न पे आ जाऊँगा कि आज मेरे जन्मदिन के दिन पर मैं विस्तार से कोई चीज़ कहना नहीं चाहूँगा। आ, एक तो आज जो प्रेम मेरे साथी कार्यकर्ता, जो फैंस, जिसकी भी रेफरेंस आपने कॉन्टेक्स्ट की बात की, उनका जो असीम प्रेम मेरी निष्क्रियता के बावजूद भी और या कम सक्रियता के बावजूद भी जो प्रदर्शित होता है आज की जैसे दिनों पर, तो मैं उन सबका तहे दिल से आभार प्रकट करता हूं कि इतने सालों की, अ, सक्रियता की कमी के बावजूद भी इतने सारे मेरे साथी सहयोगी मेरे हृदय के साथ जुड़े हुए हैं।
साहब, एक छोटा सवाल ऐसा था आपसे कि अभी आज आपका जन्मदिन है, जब अब आपके दूसरे जन्मदिन पे आपको बधाई देने आएंगे तब मेरे को लग रहा है कि शायद चुनाव हो चुके होंगे, तो आने वाले चुनाव को नजर में रखते हुए जितने शहर के अंदर ज्वलंत मुद्दे हैं उसके ऊपर आपकी, आपकी क्या राय है?
मैं आता हूं आपके प्रश्न पे भी। इनका, इनका प्रश्न का उत्तर थोड़ा आधा रह गया था, मैंने भूमिका बांधी थी। तो जहां तक मेरी सक्रियता की कमी का विषय है कैलाश जी, सक्रियता की कमी मेरे कुछ व्यक्तिगत जीवन के विषय थे और ये जीवन जो है ना, अपने आप में जो कार्य कुदरत हमें देती है वो हमें करना होता है।
मैंने कुछ समय तक शहर का काम लगातार निरंतर करते रहा, क्योंकि कुदरत ने उस प्रकार की परिस्थितियाँ मेरे सामने रखी कि आपको ये कार्य दिया हुआ है। उसके बाद कुदरत ने मुझे कुछ अलग परिस्थितियों में लाकर खड़ा कर दिया, तो मैं उन उन परिस्थितियों के साथ चल रहा हूँ। और कभी-कभार ऐसा होता है कि जैसे फिर वापस पुनर्आरंभ करने के लिए कुछ समय व्यक्ति को अपनी गुफा में बैठना पड़ता है। शायद वो वक्त भी मैंने अभी पूरा कर चुका हूँ। अब फिर वापस सक्रियता होने की भूमिका में मैं निश्चित आप सभी के प्रेम के साथ आने की संभावना में दिख रहा हूँ। तो आप सबका प्रेम, असीम प्रेम मुझे खींच रहा है बार-बार कई महीनों से कि आप निकलो, बाहर निकलो। आप सबके उस असीम प्रेम का मैं आभार प्रकट करता हूँ। आ, मेरे मित्र सहयोगी जैकी जी ने जो मुझसे प्रश्न पूछा कि आने वाले चुनाव, मेरा कार्य का कोई चुनाव के साथ लेना देना नहीं है। शहर के विषय शहर के विषय हैं, वो निरंतर विषय हैं शहर के, वो चुनाव के समय भी रहेंगे, चुनाव के बाद भी रहेंगे, चुनाव के पहले भी पहले भी रहेंगे। तो शहर के हर विषय को, हर समस्या का समाधान करने के लिए अपने जीवन का जो बाकी वक्त है, मैंने राजनीति में सत्रह साल की उम्र से काम करते हुए आया हूँ, आज 63 कंप्लीट कर रहा हूँ। तो इस लंबे कार्यकाल के बाद अभी बाकी भी जो जीवन के मेरी साँसें बची हुई हैं, जो दिन बचे हुए हैं, जो महीने साल जो कुदरत ने लिखे हैं, वो मेरे समाज के लिए, मेरे देश के लिए, मेरे मेरे शहर के लिए यहाँ पर समर्पित हो, उसके लिए मैं निरंतर कार्य करूँगा। उसमें चुनाव एक प्रकार का जिस प्लेटफॉर्म पे हम खड़े हैं, जिस पक्ष के साथ हम जुड़े हैं और जिसकी जिसकी हम विचारधारा के साथ जुड़े हुए, उस विचारधारा के साथ में जुड़कर हम इस कार्य को आगे बढ़ाते हैं। तो उस आधार पर इस शहर के जो भी समस्याएँ, अनगिनत समस्याओं से ये शहर जूझ रहा है, निर्णायक शहर है, अनगिनत समस्याओं से जूझ रहा है। इसकी समस्याओं का समाधान करके सभी को साथ में लेकर और सभी के साथ में चलकर इस शहर के वापस उस प्रतिमा को हमें वापस लाना होगा। इसके लिए मैं कटिबद्ध हूँ। धन्यवाद।
सर, नई पीढ़ियों को जो इच्छुक उम्मीदवार है का सभी पार्टियों से, उनको आप क्या संदेश देना चाहिए? क्योंकि आप सीनियर लीडर रह चुके हो, आप शहर के सीनियर लीडर हो शहर के, तो एक युवा पीढ़ी को आप क्या संदेश देना चाहोगे?
जी जी, मैं मैं फिर से यह कह रहा हूँ कि एक तो मैं अभी अभी तक स्वयं यु, युवा हूँ। आप ये मत मान के चलिए कि मैंने 63 कंप्लीट किए तो मैं युवा नहीं हूँ। तो मैं अब तक युवा हूँ और मेरे युवा साथियों को भी मेरा यह संदेशा ये है कि अपने जीवन में से कुछ न कुछ समय समाज के लिए किसी न किसी स्थान पर रहकर उन्होंने अपना काम करना चाहिए, समाज के लिए समर्पित रहना चाहिए। और आने वाले दौर में इस शहर को नए नेतृत्व की आवश्यकता है।
ऐसे नए नेतृत्व की आवश्यकता है जो निस्वार्थ हो, जिसको यह लगे कि मुझे अपने शहर के लिए हर पल उसकी नींद बिगड़नी चाहिए कि जब तक शहर की समस्या मैंने समाधान नहीं ढूंढा तब तक मैं सो नहीं पाऊंगा, मैं सुख चैन से बैठ नहीं पाऊंगा। इस प्रकार की मानसिकता वाले नए चेहरे, नई युवा पीढ़ी के लोग यहाँ पर सामने आने चाहिए। वैसे लोगों को इकट्ठा करके हम इस शहर की अभियान वापस शुरू करेंगे और वापस इस शहर को उस चरम सीमा पर लाएंगे कि जहाँ पर लोग शहर छोड़ने के बजाय बाहर से वापस आना शुरू कर दें।
आप देख रहे हैं उल्हासनगर DARPAN NEWS, एक ईमानदार चैनल, आपके शहर का आपका अपना चैनल, उल्हासनगर DARPAN NEWS।